Hello everyone, आज हम stereopsis के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले लेट्स प्ले अ गेम। उसके लिए हमें चाहिए दो पेन, और हम क्या करेंगे, इन दोनों जो पेन है इनकी टिप को टच करने की कोशिश करेंगे, लेकिन कंडीशन क्या है, हमारी एक आई बंद होनी चाहिए। ठीक, लेट्स स्टार्ट। तो देखा, जब हमने इनकी टिप को टच करने की कोशिश की अपनी एक आँख को बंद करके, तो क्या हुआ, इनकी हम टिप को टच नहीं कर पाए जब हमारी एक आँख बंद थी। अब ऐसा क्यों हुआ? देखो, ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हमें डेप्थ का अंदाज़ा ही नहीं लगा कि कौन सी पेन आगे है या फिर कौन सी पेन पीछे है, जिसकी वजह से जब हम इसको ऐसे टच करने जा रहे थे तो ये या तो आगे चली गई या फिर पीछे चली गई। ठीक, तो इससे कॉन्सेप्ट निकल कर आता है stereopsis का, जो ये बताता है कि हमारी आई की वह एबिलिटी है जिसके द्वारा हमारी दोनों आँखें मिलकर एक ऑब्जेक्ट को थ्री डी में विजुअलाइज करती हैं, अगर वो थ्री डी ऑब्जेक्ट है। जैसे ये पेन है, अगर हम इसको अपनी राइट I को बंद करके देखते हैं तो जो इसका लेफ़्ट साइड का पार्ट है एरिया, वो हमें ज़्यादा दिखाई देगा। लेकिन अगर हम इसको अपनी लेफ़्ट आई को बंद करके राइट I से देखते हैं तो जो राइट का राइट पार्ट है इस ऑब्जेक्ट का, वो ज़्यादा दिखाई देता है। तो हमारा ब्रेन क्या करता है, इसको जो लेफ़्ट और राइट पार्ट दोनों को मिक्स करके एक सुपर इम्पोज्ड इमेज बनाता है, मतलब एक सिंगल इमेज बनाता है, जिससे हमें ये ऑब्जेक्ट एक दिखाई देता है। ठीक, तो इससे तो ये जिन लोगों में binocular vision होता है, binocular vision किस में होता है, जिसमें दोनों आई जो है एंटीरियरली प्लेस्ड होती प्लेस्ड होती है, मतलब front-facing eyes में होता है। जितने भी तुम्हारे जो है प्रीडेटरी एनिमल्स हैं, जैसे तुम्हारे लायंस हुआ, कैट हुआ, मतलब जो भी शिकारी एनिमल है, उनमें देखो binocular vision प्रेजेंट होता है और stereopsis उनमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। उसी के द्वारा जो है वो शिकार कर पाते हैं, वो ये पता लगा पाते हैं कि जो है हिरन कितनी दूरी पर है। लेकिन अगर जो हर्बीवोर्स एनिमल्स हैं मोस्टली, उनमें देखा गया गया कि जो दोनों आइज होती हैं वो साइड बाय साइड नहीं होती है, वो अपोजिट होती हैं। उससे क्या होता है, वो 360 डिग्री देख पाते हैं। 360 डिग्री देखने से क्या होता है, जैसे हम लोग 180 डिग्री बस देख सकते हैं एंटीरियरली, लेकिन जो एनिमल्स होते हैं, हर्बीवोर्स होते हैं, जो प्रे होते हैं, वो 360 डिग्री देख पाते हैं, जिससे कि अगर कोई लायन अटैक कर रहा है या फिर कोई उनको मतलब पीछे से मारने को आ रहा है तो वो भाग सकते हैं। इसलिए अक्सर आपने गांव में देखा होगा कि जैसे कोई भैंस या गाय जो है खेत को चर रही होती है तो आप डंडा लेके दौड़ते हैं, लेकिन वो काफ़ी आगे निकल जाती है। तो ये कॉन्सेप्ट जो stereopsis का यहीं से आता है।
It's the ability of the eye to see the 3D perception of an object on the basis of binocular disparity. Binocular disparity क्या है? डिस्पैरिटी का मतलब होता है असमानता, मतलब एक ऑब्जेक्ट का दोनों आइज़ में अलग अलग इमेज बनता है, लेकिन जो इमेज बन रहा है राइट और लेफ़्ट आइज़ में, ये देखो तुम्हारा विजुअल पाथवे के द्वारा जाता है, जो विजुअल कॉर्टेक्स एरिया होता है ब्रेन का, वहाँ पे जाता है और वहाँ पे एक प्राइमरी विजुअल कॉर्टेक्स एरिया होता है। मतलब विजुअल कॉर्टेक्स में भी कई सारे एरिया होते हैं, तो प्राइमरी एरिया होता है विजुअल कॉर्टेक्स का, जिसको कि एरिया 17 या फिर ब्रोड्समैन एरिया भी कहते हैं। वहाँ पे दोनों, क्योंकि दोनों आई से सेम ऑब्जेक्ट का जो इमेज जा रहा है वो एक ही एरिया में जा रहा है, इसलिए जो ब्रेन है क्या करेगा, उसको एक करके देखता है, इसलिए दोनों को सुपर इम्पोज करके हमें दिखाई देता है। और इस प्रोसेस को stereopsis या फिर इसको डेप्थ परसेप्शन भी कहते हैं, क्योंकि हम जो ह्यूमंस हैं और जितने भी प्रीडेटरी एनिमल्स हैं उनमें binocular vision प्रेजेंट होता है। जैसे हमारा विजुअल विजुअल फील्ड होता है 180 डिग्री, 180 डिग्री होता है, तो जो 30 डिग्री, जो इस कॉर्नर का 30 डिग्री और इस कॉर्नर का 30 डिग्री का जो विजुअल फील्ड है, जैसे लेफ्ट लेफ्ट जो लेफ़्ट 30 डिग्री है वो लेफ़्ट आई से बस दिखता दिखता है, और जो राइट 30 डिग्री है वो राइट I से दिखता है। लेकिन जो बीच का 120 डिग्री का एरिया है ये हमारी दोनों आंखें एक साथ देखती हैं, तो ये binocular vision में आएगा। लेकिन मोनो monocular vision ऐसा नहीं कि एब्सेंट होता, प्रेजेंट होता है, थर्टी थर्टी डिग्री साइड का दोनों हमें दिखता है, लेकिन डोमिनेंटली अगर बात करें तो binocular vision ही प्रेजेंट होता है। इसलिए जब आप इस आई को अगर आप बंद करेंगे तो यहाँ का जो थर्टी डिग्री का एरिया होगा वो गायब हो जाएगा। वहीं आप अगर इस आई को बंद करेंगे इस इसमें थर्टी डिग्री एरिया गायब हो जाएगा। लेकिन जो बीच का वन ट्वेंटी डिग्री का एरिया है, आपकी अगर एक आई खुली है तो वो एरिया आपको दिखाई देगा। वहीं जो एनिमल्स में क्या होता है, ये क्योंकि उन, उनकी आई एक, एक इधर होती है और एक इधर होती है, इससे कि क्या थ्री सिक्सटी डिग्री के अप्रॉक्स का एरिया दिखाई देता है एनिमल्स में, ऐसा होता है। ठीक, तो बात आती है कि अगर मान लो किसी की एक आई नहीं है तो क्या उसको डेप्थ के बारे में पता नहीं चलेगा? बट ऐसा नहीं है। अगर किसी के पास एक आई गायब, मतलब कह सकते हैं वर्किंग नहीं है, तब भी उसको डेप्थ के बारे में पता चलता है। और यहाँ से बात आती है मोनोकुलर क्लूज के बारे में बात आती है। देखो मोनोकुलर क्लूज क्या होता है, इसमें कुछ पॉइंट है जिसको आपको याद करने की ज़रूरत है। इसमें एक आता है तुम्हारा linear perspective. Linear perspective perspective से monocular vision में क्या बताता है कि जैसे जो दो लाइंस हैं रेलवे पटरी के, जैसे आपने देखा होगा, तो जब दूर तक आप देखेंगे तो जो दोनों लाइंस है रेलवे ट्रैक की वो आपको मिलती हुई दिखाई देती है। मतलब जहाँ पे लाइन मिलती हुई दिखाई दे रही है, इससे ये पता चलता है कि वो दूर है। और जित जब जितनी ज़्यादा लाइन पास चौड़ी दिखाई देगी उतना लगेगा कि वो हमारे पास है।
और तो यहाँ पे कह सकते हैं टू डी, इसको तो आप ड्रॉ करके भी बता सकते हैं ना, जैसे कोई आर्ट में ड्रॉ करता है पेंटिंग तो उसमें आपको दिखा सकते हैं दूरी, अगर दूरी को दिखाना हो तो अगर कोई ट्रेन की पटरी बनाता है तो लीनियर लाइन से उसको रिप्रेजेंट कर सकता है। तो इसमें डेप्थ आप ऐसे ही बता सकते हैं। ये मोनोकुलर क्लूज एक तरह का है। और इसमें जो एक दूसरा क्लूज क्या है तुम्हारा, रिलेटिव साइज़। तो देखो रिलेटिव साइज़ में क्या होता है, जैसे जैसे कि एक ही चीज़ का अलग अलग, जैसे कि ह्यूमंस, इंसान खड़े हुए हैं रोड पे, ढेर सारे लोग खड़े हुए हैं, लेकिन कुछ लोग छोटे दिखाई दे रहे हैं और कुछ लोग बड़े दिखाई दे रहे हैं। तो जो बड़े दिखाई देंगे तो ब्रेन क्या समझेगा कि ये नज़दीक हैं, और जो छोटे दिखाई देंगे तो ब्रेन क्या समझेगा कि ये दूर हैं। तो ये भी तुम्हारा एक मोनोकुलर क्लू है एक तरीके से। और जो तीसरा तुम्हारा होता है वो है light and shadow. Light and shadow में क्या होता है, जैसे आप कोई बाल को उछालते हैं, ऐसे बम्प करते हैं, तो क्या होता है जब उसकी परछाई जो है उससे टकराती है तो उसको लगता है कि वो बाल जो है टच हो रही है, दूर जा रही है। लेकिन जब उसकी परछाई दूर जाती है तो लगता है कि बॉल पास आ रहा है। तो ये लाइट एंड शैडो, ये भी तुम्हारा एक क्या है, मोनोकुलर क्लूज है। और इसमें तुम्हारे एक आता है इंटरपोजिशन। इंटरपोजिशन में क्या होता है, जैसे कोई ऑब्जेक्ट है, जो अगर कोई ऑब्जेक्ट जो है आपके विजुअल एरिया को कवर ज़्यादा कवर कर रहा है, मतलब पीछे की चीज़ें नहीं दिखाई दे रही हैं, मतलब या फिर कम दिखाई दे रही हैं, तो इसका मतलब वो ऑब्जेक्ट आपके पास है, ठीक। तो इससे भी आप डेप्थ के बारे में पता कर सकते हैं। तो ये सब सारे मोनोकुलर क्लूज, मतलब एक आई के द्वारा भी आप डेप्थ का अंदाज़ा लगा पा रहे हैं। और एक तुम्हारा आता है कि एरियल पर्सपेक्टिव। देखो एरियल पर्सपेक्टिव में क्या होता है, जैसे तुम आसमान को देख रहे हो, आसमान नीला होता है, तो जब तुम दूर देखते हो तो दूर देखोगे, जितना दूर देखोगे तुम तुमको लगेगा कि धरती और आसमान जो है कहीं ना कहीं जाकर मिल रहे हैं। तो उससे तुम आइडिया लगा सकते हो कि कोई चीज़ कितनी दूर प्रेजेंट है, ठीक। जब दूर देखोगे तो तुमको लगेगा आसमान मिलता हुआ दिखाई देगा। तो यही तुम्हारा है एरियल पर्सपेक्टिव। और एक तुम्हारा आता है मोशन पैरालेक्स। तो मोशन पैरालेक्स ये भी एक मोनोकुलर क्लूज है। मोशन पैरालेक्स से क्या होता है, जैसे तुम गाड़ी से चल रहे हो, ठीक, तो जो तुम्हारे पास की चीज़ होगी वो बहुत तेज़ी से पीछे की तरफ जाएगी, लेकिन जो चीज़ दूर प्रेजेंट है वो बहुत धीरे धीरे करते हुए जाती है, ठीक। तो जो अगर धीरे धीरे करते हुए जा रहे थे, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो चीज़ बहुत दूर है, और जो जल्दी से चली जा रही है तो वो पास है। तो ये मोनो, तो ये जो है मोशन पैरालेक्स, ये भी तुम्हारा एक मोनोकुलर क्लू है। बाकी बाइनोकुलर क्लू में अभी एक stereopsis मैंने बताया ही, और एक होता है कन्वर्जेंस। कन्वर्जेंस क्या है, जैसे कोई ऑब्जेक्ट जब पास, अगर कोई पास है तो जो ब्लैक पार्ट ऑफ आई है ये दोनों क्लोज आ जाती हैं। जैसे कोई ऑब्जेक्ट दूर जाता है तो ब्लैक ऑफ पार्ट ऑफ आई भी दूर जाती हैं। जैसे अगर मैं इस पेन को अपने पास लाता हूँ तो आप ऑब्ज़र्व करना मेरी आइज़ को ये दोनों धीरे धीरे करते हुए पास आ रही हैं, लेकिन जैसे मैं इसको दूर ले जा रहा हूँ तो आप देखेंगे कि ये दोनों ब्लैक पार्ट ऑफ आई धीरे धीरे करते हुए दूर जा रही हैं।
तो ये एक तरह का बाइनोकुलर क्लू है जिसको कि कन्वर्जेंस कहते हैं। तो इस तरीके से आपने क्या जाना stereopsis के बारे में कि आई की वह एबिलिटी है जिससे ये किसी ऑब्जेक्ट का थ्री डी परसेप्शन देख पाता है binocular disparity की वजह से, जिनमें binocular vision प्रेजेंट होता है। तो <clears throat> मैंने क्या बताया, ह्यूमंस में और जितने भी जो प्रीडेटरी एनिमल्स होते हैं उनमें 120 डिग्री है तुम्हारा होता है बाइनोकुलर विजुअल फील्ड, जबकि जो प्रे हैं जैसे कि तुम्हारा जो हर्बीवोर्स एनिमल्स हैं जैसे कि तुम्हारा गाय है, रैबिट है, ठीक, तो इनमें क्या होता है, इनमें जो तुम्हारा इनमें मोनोकुलर फील्ड ज़्यादा होता है, इनमें भी बाइनोकुलर फील्ड होता है वो कम होता है, वो 20 से 50 डिग्री के बीच का ही होता है, मतलब बहुत कम होता है, इसलिए इनमें stereopsis का प्रोसीजर बिल्कुल ना के बराबर ही होता है। वैसे ह्यूमन में भी मैंने बताया कि मोनोकुलर फील्ड होता है 30 डिग्री के अराउंड, जो कि बहुत कम होता है। तो हमारे में क्या है, हमारे में बाइनोकुलर विजुअल फील्ड ज़्यादा है, तो हमारे में binocular vision है, तो हम डेप्थ को बहुत अच्छे से देख सकते हैं, मतलब कोई चीज़ कितनी दूरी पर प्रेजेंट है बिल्कुल फाइनली हम उसको बता सकते हैं। भाई बाकी जो एनिमल जो हर्बीवोर्स हैं वो मोनोकुलर क्लूज जो मैंने अभी बताया उनके द्वारा वो भी डेप्थ के बारे में पता करते हैं, ठीक। भाई तुम बाकी तुम्हारा जो है जो stereopsis है वो किसमें जो है इम्पेयर्ड होती है, अगर किसी को जो है स्क्विंट आई है, मतलब जो दोनों आई पैरेलली प्लेस होनी चाहिए, अगर आगे पीछे है मतलब या तो मीडियल आ गई है या फिर लेटरल चली गई है, या फिर और एक डिजीज होती है एम्ब्लायोपिया, उसमें भी ये इम्पेयर्ड हो जाती है। तो ये था stereopsis जिसको कि डेप्थ परसेप्शन भी कहते हैं। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करके बताएं कैसा लगा, और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.